Good morning. BSc Part 3rd, Paper 2nd. Today we will discuss principle of superposition and using this principle we will construct a one-dimensional wave packet. आज हम अध्यारोपण के सिद्धांत को पढ़ेंगे और इस सिद्धांत का उपयोग करके एक विमीय तरंग पैकेट की रचना करेंगे। Principle of superposition. If psi 1 is the wave function corresponding to one state and psi 2 is the wave function corresponding to another state, then the linear combination of the two wave functions psi 1 and psi 2, that is psi is equal to c1 psi 1 plus c2 psi 2, is also a possible state. यदि किसी भौतिक निकाय समूह की एक अवस्था के संगत तरंग फलन साई वन है तथा दूसरी अवस्था के संगत तरंग फलन साई टू है, तब इन दोनों का जो रैखिक संयोजन है जिसे हम साई द्वारा लिख सकते हैं, psi is equal to C one psi one plus C two psi two, ये भी भौतिक निकाय समूह की एक संभव अवस्था को व्यक्त करने वाला तरंग फलन होता है। Now we will construct a one-dimensional wave packet using principle of superposition. A wave packet can be constructed using the principle of superposition. अब हम अध्यारोपण के सिद्धांत का उपयोग करके एक वन डायमेंशनल वेव पैकेट का निर्माण करेंगे। पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि अगर एक ऐसा कण हो जो एक्स दिशा में गति कर रहा हो और उसकी स्थिति और संवेग में जो अनिश्चितताएं हैं वो लिमिटेड हों, सीमित हों और कम हों, ऐसे कण को निरूपित करने के लिए हम एक प्लेन वेव फंक्शन का उपयोग नहीं कर सकते, क्योंकि प्लेन वेव द्वारा ऐसे कण को निरूपित करने से उसकी स्थिति में जो अनिश्चितता है वो इनफाइनाइट हो जाती है। इसलिए ऐसे कण को निरूपित करने के लिए एक तरंग पैकेट की आवश्यकता होती है जिसका एक्स में विस्तार या स्प्रेड कण की स्थिति में अनिश्चितता की कोटि का हो और जिसका समूह वेग कण के वेग के बराबर हो। अब हम अध्यारोपण के सिद्धांत का उपयोग करके एक ऐसे ही तरंग पैकेट की रचना करेंगे।
मान लीजिए एक प्लेन वेव है जिसका एम्पलीट्यूड ए के है, वेव नंबर के है और एंगुलर फ्रिक्वेंसी ओमेगा है। ऐसी प्लेन वेव को हम लिख सकते हैं psi k x t is equal to A k exponential I k x minus omega t. ये इक्वेशन वन है। इसी तरह की बहुत सारी तरंगें जिनका के कंटिन्यूसली चेंज होता हो और माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी की रेंज में हो, उनके लिए हम एक ऐसे तरंग पैकेट या वेव फंक्शन का निर्माण कर सकते हैं जिसे इस प्रकार लिखा जा सकता है psi x t proportional to integral A k exponential I k x minus omega t d k. यहाँ हमने समाकलन किया है क्योंकि के कंटिन्यूसली वेरी हो रहा है। प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाकर कांस्टेंट रखने पर हम लिख सकते हैं psi x t is equal to one upon under root two pi integral A k exponential I k x minus omega t d k. ये इक्वेशन टू है। Since the momentum of the particle represented by the wave packet have a finite spread, the wave number of the superposed waves will also have a finite spread delta k. कण को वेव पैकेट द्वारा निरूपित करने से स्पेस में उसका जो स्प्रेड है वो डेल्टा एक्स होता है और वो फाइनाइट होता है। इसी प्रकार उसका मोमेंटम में जो स्प्रेड है डेल्टा पी या मोमेंटम में जो अनिश्चितता है डेल्टा पी वो भी फाइनाइट होती है। अगर मोमेंटम में जो स्प्रेड है डेल्टा पी वो फाइनाइट है तो वेव नंबर के में जो स्प्रेड है डेल्टा के वो भी फाइनाइट होगा। So we assume that the amplitude function A k peaks at k naught is equal to 2 pi by lambda naught and sharply falls to 0 outside the range k naught plus minus delta k by 2. इसलिए अब हम एज्यूम कर रहे हैं कि ए के के का एक ऐसा फंक्शन है जिसका जो पीक मान है, अधिकतम मान, वो के नॉट पर है, जहाँ के नॉट की वैल्यू है two pi by lambda naught और इसका स्प्रेड डेल्टा के रीजन में है, अर्थात ए के के नॉट के दोनों तरफ बहुत तेज़ी से कम होता चला जाता है और k naught plus minus delta k by two पर शून्य हो जाता है। ए के को के का ऐसा फंक्शन एज्यूम करने पर हम डेल्टा के को फाइनाइट मान सकते हैं।
Let the angular frequency omega of the component waves vary slowly with the wave number k, that is omega is a function of k. मान लीजिए तरंग पैकेट को बनाने वाली जो तरंगें हैं उनकी आवृत्ति ओमेगा वेव नंबर के के सापेक्ष धीरे धीरे परिवर्तित होती है, अर्थात ओमेगा के का फंक्शन है। तब टेलर सीरीज एक्सपेंशन के द्वारा ओमेगा को के नॉट के अराउंड एक्सपेंड करने पर हम लिख सकते हैं omega k is equal to omega k naught plus k minus k naught d omega by d k, k is equal to k naught plus k minus k naught square by factorial two d two omega by d k two at k is equal to k naught plus आगे हायर ऑर्डर टर्म्स हैं। हमने ऊपर ए के के चित्र में देखा था कि ए के का अधिकतम मान के नॉट पर था और के नॉट के दोनों तरफ ए के का मान बहुत तेज़ी से कम हो गया था, इसलिए हमें पता है कि के माइनस के नॉट का मान बहुत कम है। ओमेगा के के इस एक्सप्रेशन में के माइनस के नॉट की जो हायर ऑर्डर टर्म्स हैं उनको हम नेग्लेक्ट करते हैं और लिखते हैं omega k is equal to omega k naught plus k minus k naught d omega by d k at k is equal to k naught. मान लीजिए ओमेगा के को हम ओमेगा लिख रहे हैं और ओमेगा के नॉट को हम ओमेगा नॉट लिख रहे हैं और d omega by d k at k is equal to k naught को वी जी लिख रहे हैं। तो ये इक्वेशन हो जाती है omega is equal to omega naught plus k minus k naught V g. ये इक्वेशन थ्री है। इस इक्वेशन थ्री को अब हमें इस इक्वेशन टू में सब्स्टिट्यूट करना है। इक्वेशन टू कौन सी थी? ये इक्वेशन टू है psi x t wave packet psi x t is equal to one upon under root two pi integral a k exponential i k x minus omega t d k. यहाँ ओमेगा की जगह ओमेगा का यह मान रखने पर इक्वेशन आती है psi x t is equal to one upon under root two pi integral a k exponential i k x minus omega naught plus k minus k naught V g t d k. अब इस एक्सपोनेंशियल टर्म के अंदर हम एक टर्म ऐड करते हैं और माइनस करते हैं। हमने इसमें के not x को प्लस किया और माइनस किया, रिजल्ट आया psi x t is equal to one upon under root two pi integral a k exponential I k minus k naught x plus k naught x minus omega naught t minus k minus k naught V g t d k.
यहाँ एक्सपोनेंशियल में तीन टर्म्स हैं, जिसमें से एक term k naught x minus omega naught t को हम इस पूरे इंटीग्रल से बाहर ले सकते हैं, क्योंकि के नॉट और ओमेगा नॉट कॉन्स्टेंट्स हैं। और इस प्रकार हम लिख सकते हैं one upon under root two pi integral a k exponential i k minus k naught x minus v g t d k और इस ब्रैकेट के बाहर लिख दिया exponential i k naught x minus omega naught t. ये इक्वेशन फोर है। इस इक्वेशन में को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। जो फर्स्ट पार्ट है उसे एक बिग ब्रैकेट से मैंने सेपरेट किया है। ये फर्स्ट पार्ट इस वेव पैकेट का एम्पलीट्यूड है। इस वेव पैकेट को हम चित्र में दिखा सकते। इस वेव पैकेट की फर्स्ट टर्म को हम एफ एक्स टी लिखते हैं, तो साई एक्स टी हो गया F x t exponential i k naught x minus omega naught t. ये इक्वेशन फाइव है, जहाँ एफ एक्स टी होता है one upon under root two pi a k exponential i k minus k naught x minus v g t d k. ये इक्वेशन सिक्स है। इस वेव पैकेट को डायग्राम में दिखाया गया है। यहाँ हम देख सकते हैं कि जो रिजल्टेंट वेव है उसका एक फाइनाइट स्प्रेड डेल्टा एक्स है और इस रिजल्टेंट वेव का जो एनवेलप है उसकी वेलोसिटी we जी है और जो वेव है इस एनवेलप के अंदर जो वेव है उसकी वेलोसिटी फेज वेलोसिटी होती है। The velocity of the envelope is called the group velocity and the velocity of the wave inside this envelope is called the phase velocity. Phase velocity निकालने के लिए जो वेव पैकेट का एक्सप्रेशन था उसमें से सेकेंड टर्म में से हमने लिखा k naught x minus omega naught t is equal to constant. यहाँ से d x by d t आता है omega naught by k naught और वी पी अर्थात फेज वेलोसिटी होती है omega naught by k naught. Group velocity निकालने के लिए हम एफ एक्स टी में से लिख सकते हैं k minus k naught x minus v g t is equal to constant. यहाँ से d x by d t का मान आता है v g. V g d omega by d k के बराबर था।
इस प्रकार हमने देखा कि जो रिजल्टेंट वेव आई है, जिसे हम वेव पैकेट कहते हैं, उसका कला वेग omega naught by k naught के बराबर होता है और समूह वेग d omega by d k के बराबर होता है। वेव पैकेट का एक्सप्रेशन था psi x t is equal to f x t exponential i k naught x minus omega naught t. अगर हम साई एक्स टी के मॉडुलस का स्क्वायर लेते हैं या प्रोबेबिलिटी डेंसिटी निकालते हैं तो इस साई एक्स टी में जो एक्सपोनेंशियल टर्म है उसका कंट्रीब्यूशन ख़त्म हो जाता है और रिजल्टेंट आता है f x t modulus square. इसका यह अर्थ निकलता है कि कण के फिजिकल इंटरप्रिटेशन में या उसकी भौतिक व्याख्या में सिर्फ एफ एक्स टी का कंट्रीब्यूशन होता है और उसके कला वेग का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होता। एफ एक्स टी के एक्सप्रेशन से हम ये भी देख सकते हैं कि f x zero is equal to f x plus v g t comma t होता है। इसका यह अर्थ हुआ कि जो एनवेलप है, ये जो आवरण है, ये अपनी आकृति में बिना कोई बदलाव लाए वी जी वेग से संचरित होता है। This means that the wave packet envelope moves with velocity v g like a free particle. Thank you.